तो हम लोग आज टाइम एंड वर्क पढ़ रहे हैं और टाइम एंड वर्क जो है SSC का एग्ज़ाम हो, SSC का कोई भी एग्ज़ाम, जैसे सबसे जो अभी सामने है GD ख़त्म शायद हो गया, उसके बाद MTS है, CHSL है, CGL है, CGL का टायर टू वाला भी एग्ज़ाम होना है, टायर वन वाला भी होना है, और BANKING का एग्ज़ाम हो, NTPC का एग्ज़ाम्स हो, IB वाला शायद वैकेंसी आया हुआ IB का हो, या पुलिस विभाग वाला जितना भी वैकेंसी आया वो भी आज भी शायद कुछ बिहार सरकार का आया है। तो हर एक जगह टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन रहने के पूरे चांसेस हैं। मैनेजमेंट का एग्जाम दे रहे हो वहाँ भी नजर आएगा। तो जब इतना इम्पोर्टेंट चैप्टर है तो सबसे पहले देखें कि इस चैप्टर में दो पार्ट है, एक तो आपका टाइम एंड वर्क है ही, इसमें साथ ही साथ पाइप और सिस्टर्न, पाइप और टंकी, ये चैप्टर भी है। तो कई बार एग्जाम्स में तो दोनों से क्वेश्चन आता है, या कई बार या तो पाइप सिस्टर्न से रहेगा या टाइम एंड वर्क से रहेगा। चैप्टर इजी इसलिए है क्योंकि बहुत ज़्यादा फॉर्मूला नहीं है, तीन से चार कॉन्सेप्ट हल्का हम लोग देखेंगे और चैप्टर खत्म होगा। कोशिश यही करना कि अगर क्लास में दिक्कत हो रहा है तो वो वीडियो अगर अवेलेबल है उसको दो बार तीन बार देखना कि हमारा चैप्टर सही हो जाए, ठीक है। तो मान लो टाइम एंड वर्क में दो पर्सन है, कौन कौन, ए तथा बी, किसी वर्क को क्रमशः 15 डेज एवं 20 डेज में 20 डेज में कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं, यानी फिनिश कर सकते हैं। समझ में आ रहा है कि A can do a piece of work in 15 days and B can finish the same work in 20 days. A कितने दिन में? 15 दिन में। बी कितने दिन में? 20 दिन में। तो क्वेश्चन आता है कि दोनों मिलकर कितने दिन में, ये सबसे बच्चा वाला क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है ए पांच दिन काम किया उसके बाद छोड़ दिया, बाकी बचे काम को बी कितने दिन में। क्वेश्चन ये भी आता है कि ए और बी ने कुछ दिनों तक साथ काम किया, फिर ए छोड़ दिया, बाकी बचे काम को बी कितने दिन में। क्वेश्चन ये भी रह सकता है A and B started the work together, दोनों ने एक साथ काम शुरू किया। अरे देखो ए और बी का अलग अलग है, हो सकता है दोनों एक साथ काम शुरू किए।
और ए उस काम को कितने दिन में, और बी, लेकिन क्वेश्चन क्या करा, तीन दिन बाद ए छोड़ दिया, तीन दिन काम करके ए छोड़ दिया, तो बचे हुए काम को बी कितने दिन में, समझ में आ रहा है? या पांच दिन तक ए काम करके छोड़ दिया तो बचे काम को बी कितने दिन में, या दोनों साथ स्टार्ट करते हैं, कुछ दिन बाद बी छोड़ देता है, बचे काम को ए तीन दिन में फिनिश करता है, तो कितने दिन वो साथ काम किए। तो बड़ा छोटा सा एक लगता है कि बहुत छोटा क्वेश्चन है, ए और बी किसी वर्क को पंद्रह और दस दिन में, तो क्वेश्चन क्या क्या बन सकता है? पहला, दोनों मिलकर काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? Working together in how many days they will finish the work. या ऐसे रह सकता है, ए तीन दिन अकेला काम करके छोड़ देता है, बचे हुए काम को बी कितने दिन में समाप्त करेगा। या ऐसा रह सकता है, बी पांच दिन अकेले काम कर छोड़ देता है, तो बचे काम को ए कितने दिनों में समाप्त करेगा।
अच्छे से ध्यान देना। सबसे पहली बात कि टाइम एंड वर्क में जो भी क्वेश्चंस होगा, वर्क हमेशा एक होगा, एक ही काम, same work must be finished by all the given person. जितने भी पर्सन है, ए है, बी है, सी डी भी होता, यहाँ तो दो ही आदमी है, वही काम सेम पर कैपेसिटी देखा जाता है कि जिस काम को ए पंद्रह दिन में कर रहा है उसी काम को बी बीस दिनों में, है ना। तो ए कितने दिनों में कर रहा है? पंद्रह दिन में, और बी बीस दिन में। दोनों मिलकर काम करते हैं तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा? तो दो दिन में, दो दिन नहीं, एक दिन में ए कितना काम करेगा? सबसे पहले देखो ये पंद्रह दिन में एक काम ना, तो एक दिन में एक बटा पंद्रह, ये बीस दिन में एक काम, तो एक दिन में, अगर क्वेश्चन रहे ए दो दिन में कितना वर्क करेगा तो दो बटा पंद्रह, एक दिन में एक बटा पंद्रह तो दो दिन में, तो तीन दिन में, पांच दिन में पांच बटा पंद्रह, दस दिन में दस बटा पंद्रह, पंद्रह दिन में पंद्रह बटा पंद्रह, मतलब कट गया एक काम। ऐसे ही भी बीस दिन में एक काम, तो एक दिन में एक बटा बीस काम, दो दिन में दो बटा बीस काम, पांच दिन में पांच बटा बीस काम, और बीस दिन में बीस बटा, तो नंबर ऑफ डेज कितना दिन वो काम किया अगर ये पता है तो हम लोग वो कितना काम करेगा वो बता सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग कैसे निकालें, तो एक दिन में ए प्लस बी कितना काम करेगा पहले वो देख लो। ए करेगा एक बटा पंद्रह, बी करेगा एक बटा बीस, और पंद्रह बीस का एलसीएम क्या होगा? साठ। साठ कहाँ से आया? पंद्रह और बीस का, क्योंकि देखो एक दिन का काम, इसका एक दिन का काम, दोनों एक दिन में, तो पंद्रह से ये कितने बार में और बीस से, तो सात बटा साठ, सेवन बाई सिक्सटी वर्क या पीस ऑफ वर्क, काम का सात बटा साठ भाग कितने दिन में, तो एक दिन में इतना काम, तो ऐसे लिख सकते हैं कि सर सात बटा साठ, seven by sixty work A और बी करता है कितने समय में? एक दिन में। तो एक वर्क करेगा यानी एक काम कितने दिन में, तो साठ बटा सात दिन में।
तो सात अठे छप्पन, आठ पूर्णांक चार बटा सात। तो क्वेश्चन अगर ये आता है कि ए किसी काम को पंद्रह दिन में, बी उसी काम को बीस दिन में, तो दोनों मिलकर कितने दिन में, तो दोनों का पहले एक दिन का काम निकाल लिया और उसको पलट दिया। ठीक है, थोड़ा सा लेंदी हो गया। तो हम लोग और दूसरे रास्ते से भी चल सकते हैं, सेकेंड मेथड से भी चल सकते हैं, है ना। क्या कि पंद्रह और बीस का एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम किसका, ऑफ फिफ्टीन एंड ट्वेंटी का। तो पंद्रह और बीस का ऊपर में एलसीएम ले लो, कितना आया? अब डायरेक्ट पंद्रह से भाग दो कितने बार में, और पंद्रह से पंद्रह चौका साठ, और बीस से भाग दिया बीस दिया, यानी साठ बटा सात होगा, तो सात अठे छप्पन, आठ पूर्णांक चार बटा सात होगा। क्लियर? क्या हो जाएगा? आठ पूर्णांक चार बटा सात दिन। बोलो यहाँ तो कोई प्रॉब्लम? अब अगर इसके जगह ऐसे क्वेश्चन रहता कि ए किसी वर्क को दस दिन में, बी उसी वर्क को पंद्रह दिन में, तो दोनों मिलकर काम को कितने दिन में? तो अब हम लोग क्या करेंगे, दस और पंद्रह का एलसीएम ले लेंगे, कितना हो गया? साठ। और अगर साठ लेके बनाएंगे तो भी गलत नहीं होगा, पहली बात। यानी अगर तीस के जगह हम साठ ले लिए तो भी गलत नहीं होगा। आप तो ऐसा भी कर सकते हो कि सर दस से गुना पंद्रह, अगर कभी लगे कि एलसीएम लेने में दिक्कत है तो आप दस गुना पंद्रह भी ले लोगे तो भी गलत नहीं होगा। ठीक है, अब बताओ दस से भाग दें तो दस कटेगा तो क्या बचेगा? पंद्रह। अब पंद्रह से भाग देते तो क्या बचता? दस। तो पंद्रह दाई एक सौ पचास बटा पच्चीस, कितने बार में? छह बार में। तो ऐसे भी कर सकते थे क्या कि दोनों का प्रोडक्ट लिख दिया। अब इसमें आओ, अगर ए बी का एलसीएम कितना हो गया? साठ, दस से भाग दो, पंद्रह से भाग दो, तो साठ बटा तो भी कितना हुआ? छः। और अगर दोनों का एलसीएम हम तीस लेते तो भी दस से तीन, पंद्रह से दो, पांच से कितने बार में छः। तो चाहे आप ऐसे बनाओ या ऐसे या ऐसे, बात तो वही है कि छह दिन आएगा। तो एलसीएम ये नहीं कि हमारा तो नहीं आया तो हम दोबारा निकाल करके समय बर्बाद करें, ऐसा नहीं करोगे। क्लियर? जो भी है नहीं बता तो दिया कि इवन प्रोडक्ट ले सकते हो, प्रोडक्ट ले लिया कि सर ए, अगर मान लो हम लोग एक और देखते हैं कि अगर एक बारह दिन में और दूसरा पच्चीस दिन में तो क्या होगा?
मान लो मान लो ए किसी काम को बारह दिन में और बी उसी काम को पच्चीस दिन में, तो दोनों मिलकर अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ रहा है तो हम लोग बारह और पच्चीस का एलसीएम ले लेते, और नहीं समझ में आ रहा है एलसीएम तो बारह गुना पच्चीस भी ले सकते हो। बारह से भाग दिया पच्चीस, पच्चीस से भाग दिया बारह, यानी ए किसी काम को अगर एक्स दिन में और बी उसी काम को वाई दिन में, तो दोनों मिलकर वर्किंग टुगेदर कितने समय में, तो दोनों मिलकर क्या करेंगे, एक्स गुना ऊपर हो जाएगा एक्स गुना वाई और नीचे एक्स प्लस वाई। तो ये आप लोग खुद से एक ट्रिक बना लिए। क्लियर? यहां तक तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा, ये दो आदमी थे तब तीन आदमी रहता, जैसे क्वेश्चन ऐसे रहता, ए किसी वर्क को दस दिन में, बी उसी वर्क को बारह दिन में, सी उसी वर्क को पंद्रह दिन में, तो तीनों मिलकर कितने दिन में? दस बारह पंद्रह का एलसीएम कितना? एक बार में साठ, दस से डिवाइड करो छः, बारह से पाँच, पंद्रह से चार, छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, कितने से भाग देंगे? साठ बटा पंद्रह, कितने बार में? यानी अगर किसी वर्क को ए दस दिन में, बी बारह दिन में और सी पंद्रह दिन में, तो तीनों मिलकर काम को कितने दिन में करेंगे? ऐसे ही चार आदमी रहता तो भी बन जाता कि नहीं बन जाता? ठीक है, तो फोटो लेना है ले लें, नहीं तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, स्कैन कर लेना। तो अब थोड़ा सा प्रैक्टिस के लिए A twenty days, B fifteen days और सी ट्वेल्व डेज, और कहा जाए कितना जल्दी आप बता सकते हो, जल्दी बताओ कि ए बी सी काम को कितने दिन में करेंगे, ए और बी उस वर्क को कितने दिन में, बी और सी उस वर्क को कितने दिन में, या ए और सी उस वर्क को कितने दिन में। ये चार क्वेश्चन मैंने लिखा कि ऐसे गिवन है तो कैसे निकलेगा। क्वेश्चन समझ में आया कि जिस वर्क को ए बीस दिन में उसी को सेम वर्क, हम पहले जान गए क्या वर्क सेम होना चाहिए, तो ए बी सी तीनों मालूम है, ए का कितना है बीस दिन, बी का कितना है पंद्रह दिन, सी का कितना। अगर क्वेश्चन तीनों का पूछे तो तीनों का एलसीएम।
तीनों का एलसीएम साठ, सिक्सटी डेज है ना। अब ट्वेंटी से डिवाइड करो, बीस तिया साठ, पंद्रह से भाग दो, पंद्रह चौका साठ, बारह से भाग दो, बारह पच्चीस साठ, पाँच चार नौ तीन बारह, बारह से साठ को डिवाइड करो पाँच होगा, होगा ना, तो ये पाँच दिन। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब कह रहा ए और बी, ए और बी, ए कितना है, ए है बीस और बी है पंद्रह, तो एक है बीस और एक है पंद्रह, तो दोनों का एलसीएम तीस तो नहीं होगा, फिर साठ, तो बीस से भाग दो तीन, पंद्रह से भाग दो चार, सिक्सटी बाई सेवन होगा या नहीं? आप बताइए। बी और सी पूछा, बी कितना है और सी कितना, दोनों मिलकर बताइए जल्दी, दोनों मिलकर बीस और बारह का एलसीएम साठ, बीस से भाग दो, ये बीस ही है ना, पंद्रह और ये था पंद्रह और ये था, दोनों का एलसीएम पंद्रह से बारह से पाँच, साठ बटा नौ कटेगा बीस बटा तीन, छः दो बटा तीन। अब ऐसे ही ए और सी सब लोग अच्छे से देखेंगे और जवाब देकर पढ़ेंगे, है ना। एकदम आप चाहे वीडियो देखो या क्लास में ऑफलाइन रहो या ऑनलाइन रहो, कोशिश करो कि हम बोल के अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपका सही होता जाएगा। देखिए ए है कितना ट्वेंटी डेज, सी है कितना ट्वेल्व डेज, तो दोनों पूछ रहा है तो बीस और बारह का ऊपर में एलसीएम लिखेंगे कितना साठ। अब बताओ बीस से भाग दो तीन, बारह से भाग दो तो साठ बटा, कोई प्रॉब्लम, यानी किसी भी तरह का अगर ऐड करना हो तो हम लोग ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम लोग ऐड में दो दो पर्सन वाला लेके चलते हैं। मान लो किसी क्वेश्चन में कहे ए और बी किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, कितने दिन में? बारह दिन। बी और सी उसी वर्क को पंद्रह दिन में कर सकता है और सी और ए उस वर्क को बीस दिन में कर सकता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो ए बी सी उस काम को कितने दिन में करेंगे, या ए अकेला in how many days, B कितने दिन में, सी कितने दिन में। और एक क्वेश्चन और आता है, मोर एफिशिएंट कौन है? मोर एफिशिएंट किसकी कार्य क्षमता ज्यादा है या किसकी कार्य क्षमता लेस है? कई बार Ssc के एग्जाम में पूछा गया है, who is more efficient and who is less efficient. Clear? तो जब हम लोगों को यह मालूम होगा कि ए कितने दिन में, बी कितने दिन में, सी कितने दिन में, तब ना कहेंगे। जिसको सबसे कम समय लगेगा तो उसको क्या कहेंगे? कम समय वाला, वो उसका एफिशिएंसी ज्यादा, तब ना समय कम लगा। और जिसका एफिशिएंसी उसको कम समय, एफिशिएंसी कम तो समय ज्यादा, यानी दोनों में उल्टा रिलेशन है। ठीक है, एफिशिएंसी ज्यादा तो समय कम, एफिशिएंसी कम तो समय ज्यादा। अच्छा, सबको बनाना है, पेन कॉपी खोल के बैठना है, ठीक है, और डांटे तो मुंह नहीं बनाना है, ठीक है। इतना अच्छा अच्छा मुंह है, अब बना लेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा? हाँ चलिए, अरे पेन चलाओ जल्दी से आंसर निकालो। सब बन गया, देखते हैं कौन कितना दिन में। अब बताओ, अगर तीनों को ऐड कर दे तो दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी होगा या नहीं होगा? ए कितनी बार, बी, सी, एक ही बार जब जोड़ रहे हैं तो ए भी दो बार हो गया, बी भी दो बार हो गया, सी भी, तो दो बार ए बी सी निकाल सकते हैं कि नहीं? तो दो बार ए बी सी क्या हो जाएगा? कहेंगे कि सर पहले तीनों का आप एलसीएम ले लीजिए, तो तीनों का एलसीएम कितना? बारह से भाग दो, पंद्रह से, बीस से, साठ बटा पाँच चार नौ तीन, कितना दिन? जब दो दो बार थे तो पांच दिन, अगर एक एक बार होंगे तो? अच्छा, आदमी कम हो जाए, मान लो हम सब मिलकर के कोई काम करें तो समय, और हमको अकेले छोड़ दो, जाइए आप अपना कीजिए, फी लिए हुए हैं ना, कीजिए अपने से। हाँ, क्या कौन बोला था फी लेने को? नहीं, तुम लोग में से कुछ लोग मन में नहीं सोचते रहता हमको क्या है, आप पैसा लिए आप जानिए, ऐसा लड़की सब सोचती है।
लड़की सब ज्यादा अच्छी होती है, है ना जी? हाँ देखो खुश कितना हो गई सब। तो अगर A plus B plus C, ध्यान देना, दो दो बार थे तो पांच दिन, अगर एक एक बार हो गए तो दो गुना पांच मतलब दस दिन। तो जो इतना बड़ा क्वेश्चन, अब कुछ लोगों को तो स्पीड आ जाता है, देखा साठ, आ, यहां से देखते हैं सर ये पांच है, ये चार है, क्योंकि चार बार में कटेगा, पांच चार नौ तीन बारह, बारह से पांच बार में पांच दूना दस, सर दस दिन। सेकेंडों में जवाब दो। दो दो बार थे पांच दिन, आई बार बार मत पूछो, दो दो बार थे, दो इधर ही कर दो ना, यहाँ मत लिखो, तो इधर ही लिख दो, हो गया दस दिन। क्यों इधर लिखेंगे, एक बार इधर लिखे एक बार उधर ले जाए, नहीं ले जाएंगे। अब कह रहा है कि, कि ए को कितना समय लगेगा बताओ। ए, अच्छा ए कैसे निकलेगा, तो सर ए बी सी में से ना आप इस बी सी को भगा दीजिए, मतलब हटा दीजिए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? ए कब आएगा? ए बी सी में से यही देखो ना, ये बी हटा दीजिए, ये सी हटा दीजिए, तो बी और सी हटा तो क्या बचा? ए बचेगा। तो कैसे निकालेंगे इसका कितना हम लोग निकाले थे शायद, देखो तो इसका आया था दस दिन। अब बी और सी क्वेश्चन में दिया हुआ है, जल्दी देखो, ए, बी और सी जल्दी देखो, पंद्रह दिन, कितना है? पंद्रह दिन। अब बताइए क्या पूछ रहा है, तो दोनों का एलसीएम बोलो जल्दी, दोनों पंद्रह, दस और पंद्रह का एलसीएम, दस से भाग दो, पंद्रह से भाग दो, तीस बटा एक यानी तीस दिन हो गया। यानी अकेला अगर ए उस काम को करता तो तीस दिन लगता, और अकेला अगर बी करता तो, अच्छे से समझते जाएंगे, नोट करने की आवश्यकता शायद नहीं है, बाद में आप वीडियो ले लेना, स्कैन कर लेना, जो भी करना है। ध्यान दो, बी ए बी सी में से किसको घटा दे? ए और ए बी सी में से आप घटा दो ए और सी को, तब ना बी बचेगा। और ये कितना है? और सी ए या ए सी ये कितना है? अब बताओ दोनों का एलसीएम दस से भाग दो, बीस से, यानी बीस बटा यानी बीस दिन। बोलो कोई प्रॉब्लम?
और अगर क्वेश्चन कह रहा है सी भी बताइए तो किसको घटाएँगे जी? तो ए बी सी में से यही देखा करो, ए बी हटाएँगे तो सी बचेगा, है ना, तो ए प्लस बी, और इसका तो हम लोग निकाल ले हैं दस दिन, आ ए बी शायद क्वेश्चन में दिया हुआ है कितना दिन, दस और बारह का एलसीएम साठ आएगा, दस से कितने बार में छह, बारह से यानी कि साठ दिन। तो सबसे आलसी आदमी कौन है? समझ में आ रहा है? सबसे आलसी कौन? और सबसे मतलब t.k sinha कौन? मतलब बी का कितना आया था, आ ए अकेला करता तो अच्छा तुम लोग अपने वाले से मेरा बदल ले रहा है, आ, मे, मेरा बीस दिन, आ तुम लोगों का, आ तुम लोग को ये घटा करके जाना है कहाँ दिन, पंद्रह दिन के यहाँ, कि सर से भी कम समय ना तुमको लगना चाहिए। तो अब तो इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन होगा शायद आप देख करके बता सकते हो, ठीक है।